हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? सही है ना? चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम लोग पढ़ने वाले हैं number system में स्थानीय मान, Place value. आइए इसको समझते हैं आखिर ये क्या होता है और इसकी डिफिनीशन क्या होती है। समझ रहे हैं? तो चलिए नोट करना शुरू करिए अब। तो चलिए देखिए फ्रेंड, स्थानीय मान Place value क्या होता है? किसी संख्या में किसी अंक का स्थान के अनुसार जो मान होता है उसे क्या कहते हैं? उसे उसका हम स्थानीय मान कहते हैं। किसी संख्या में, जैसे मान लीजिए ये हमारा संख्या हो गया, ठीक, किसी संख्या में, किसी संख्या में किसी अंक का स्थान के अनुसार जो मान होता है उसे उसका स्थानीय मान कहते हैं। जैसे ये दो हो गया मान लीजिए, तो इसका स्थानीय मान क्या होगा? देखिए इस क्वेश्चन में पाँच हज़ार दो सौ तिरासी में दो का स्थानीय मान क्या होगा? तो क्या कह रहा है यहाँ क्वेश्चन में, किसी संख्या में, देखिए इसका कहने वाला क्या है, किसी संख्या में किसी अंक का स्थान के अनुसार स्थानीय क्या है, दो का इकाई दहाई सैकड़ा के स्थान पे है, तो यहाँ से हम इसको लिख देंगे सीधा दो। दो को हम उतार लिए, उसके बाद कितने अंक बच रहे हैं, इकाई और दहाई, यानी दो अंक बच रहे हैं, तो दो जीरो यहाँ पे हम लगा देंगे। ये क्या हो गया इसका, ये इसका हो गया स्थानीय मान। समझ रहे हैं ना? स्थानीय मान का ये डिफिनीशन है, किसी संख्या में किसी अंक का स्थान के अनुसार जो मान होता है उसे हम क्या कहते हैं, उसे उसका स्थानीय मान कहते हैं। देखिए इस एग्जाम्पल क्वेश्चन में देख लीजिए, पाँच हज़ार दो सौ तिरासी में दो का स्थानीय मान बताना है, तो ये दो क्या है, इसी का हमको स्थानीय मान बताना है, तो दो को ऐसे ही लिख दिए। इसके बाद कितने अंक बच गए, एक और दो, तो यहाँ पे दो शून्य लगा दीजिए, तो ये क्या हो गया, इसका स्थानीय मान हो गया। चलिए नोट करिए, देखिए एक और एग्जाम्पल समझाते हैं हम आपको, अच्छे समझ में आएगा। बहत्तर पैंतालीस तिरसठ में, अब देखिए बहत्तर पैंतालीस तिरसठ में चार का स्थानीय मान हमें बताना है, तो चार का स्थानीय मान चार इसमें कहाँ है, चार यहाँ है, तो चार को ऐसे ही नोट कर लीजिए। अब इसके बाद कितने अंक बचे हैं, एक दो तीन अंक बच गए हैं ना, तो यहाँ पे तीन जीरो लगा दीजिए। ये हो गया क्या इसका स्थानीय मान, ये निकल के आ गया इसका स्थानीय मान। फिर से समझिए, बहत्तर पैंतालीस तिरसठ में, बहत्तर पैंतालीस तिरसठ में हमें चार का क्या निकालना है, स्थानीय मान। तो चार यहाँ पे कहाँ है, यहाँ है, तो चार को हम ऐसे ही लिख दिया। चार के बाद कितने अंक है, तो यहाँ पे तीन अंक है, तो तीन जीरो हम लगा दिए। ये हो गया इसका स्थानीय मान। इसी तरह दो का अगर स्थानीय मान पूछेगा तो दो के बाद कितने अंक होंगे, यहाँ पे चार अंक हो जाएंगे, तो चार हम जीरो लगा देंगे। जैसे दो के बाद एक दो तीन चार जीरो लगा देंगे। अब इसमें मान लीजिए पाँच का स्थानीय मान पूछा तो पाँच लिख देंगे, पाँच के बाद कितने अंक बच रहे हैं, दो, तो यहाँ पे हम दो शून्य लगा देंगे।
समझ गए? जहां से जो भी पूछे, छः का पूछेगा तो छः ऐसे लिख देंगे, छः के बाद कितने अंक बच रहे हैं, एक अंक। समझ गए कि नहीं? तीन का स्थानीय मान पूछेगा तो तीन का स्थानीय मान तीन ही हो जाएगा, इसके बाद कोई अंक नहीं है। चलिए नोट कर लीजिए, समझ गया ना स्थानीय मान क्या होता है। अब हम लोग देखते हैं जातीय मान। चलिए फ्रेंड देखिए जातीय मान, Face value क्या होता है। स्थानीय मान हमने Place value तो पढ़ लिया, अब जातीय मान हम देखते हैं Face value. इसका डिफिनीशन है ये, किसी संख्या में किसी अंक का जो वास्तविक मान होता है उसे हम क्या कहते हैं, उसे उसका हम जातीय मान कहते हैं। देखिए जैसे इस क्वेश्चन में देखिए पाँच हज़ार दो सौ तिरासी में दो का जातीय मान क्या है, तो इस दो का जातीय मान पूछ रहा है, तो वास्तविक मान यानी दो है तो सिर्फ यही हो गया, क्या इसका जातीय मान। समझ गया ना? इसका जो वास्तविक मान होता है, दो का वास्तविक मान क्या है, दो ही है, तो यही दो क्या हो गया, जातीय मान। समझ गया ना? जातीय मान ही होगा। अगर इसका पूछ ले आपसे कि स्थानीय मान क्या होगा दो का, तो दो का स्थानीय मान दो लिखेंगे, उसके बाद कितने अंक बच रहे हैं तो दो जीरो लगा देंगे, ये क्या हो जाएगा, ये स्थानीय मान हो जाएगा। ठीक है, और जब इन दोनों का भी लिख दे क्वेश्चन में कि स्थानीय मान और जातीय मान के बीच का अंतर क्या होगा, तो इन दोनों का आपस में घटा लीजिएगा तो कितना हो जाएगा यहाँ पे एक सौ अंठानवे, ये क्या हो जाएगा, ये इसका अंतर हो जाएगा। समझ रहे हैं ना? चलिए एक बार और समझाते हैं अच्छे से। देखिए क्वेश्चन बदलते हैं आप, तिरालीस बत्तीस छियानवे में नौ का जातीय मान बताना है हमें। ठीक है, तिरालीस बत्तीस छियानवे में हमें नौ का जातीय मान बताना है, समझ रहे कि नहीं? तिरालीस लाख तीन हजार दो सौ छियानवे। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे चार लाख तैंतीस हजार दो सौ छियानवे में देखिए नौ का हमें क्या बताना है, जातीय मान। तब देखिए इसको हम कैसे निकालते हैं, नौ का जातीय मान पूछा है, यानी क्या कहता है इसमें, वास्तविक मान जो होता है वही जातीय मान होता है, तो नौ है तो बस इसको नौ लिख दीजिए, क्या हो गया इसका जातीय मान हो गया, सिंपल है। जैसे इसमें पूछ लीजिए, मान लीजिए दो का पूछ दिया, दो का जातीय मान तो दो ही होगा, तीन का जातीय मान तीन ही हो जाएगा, समझ रहे हैं नहीं? चार का जातीय मान चार हो जाएगा, छः का जातीय मान छः ही हो जाएगा, इस तरह से होता है। तो समझ गए जातीय मान, Face value और स्थानीय मान भी बता ही दिए। अब चलिए इनके जो क्वेश्चन किस टाइप से आते हैं उस चीज को हम लोग देख लेते हैं। चलिए फ्रेंड देखिए स्थानीय और जातीय मान वाला फर्स्ट क्वेश्चन, बत्तीस सत्रह चौरासी में एक के स्थानीय मान व जातीय मान में क्या अंतर है, हमें ये बताना है। तो देखिए एक के स्थानीय मान, तो पहले हम एक का स्थानीय मान लिखेंगे, वन लिख देंगे, उसके बाद कितने जीरो हैं, एक दो तीन, ये वन लिख दिए, उसके बाद एक दो तीन जीरो लिख दिए, ये क्या हो गया, स्थानीय मान। और जातीय मान, जातीय मान वही होता है जो उसका वास्तविक मान होता है। तो एक का जातीय मान क्या हो जाएगा? एक। ये क्या हो गया? जातीय मान। आपसे पूछ क्या रहा है कि बत्तीस सत्रह चौरासी में एक के स्थानीय मान व जातीय मान में अंतर क्या है? तो इन दोनों का आपस में माइनस करिए, अंतर निकल आएगा कि दोनों में अंतर क्या है। तो माइनस करेंगे यहाँ पे तो कितना आ जाएगा? अगर इसमें से हम एक हज़ार में से एक माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा? नौ सौ निन्यानवे। यही क्या हो गया आपका अंतर और यही हो गया आपका आंसर। समझ गए ना? चलिए दूसरा क्वेश्चन देखिए, इकतीस पच्चीस बत्तीस में दो के स्थानीय मान में कितने का अंतर है? दो के स्थानीय मान। तो देखिए इसमें दो के स्थानीय मान कौन कौन से निकलने वाले हैं बताइए। तो दो के स्थानीय मान कौन कौन से निकलने वाले हैं? इकतीस पच्चीस बत्तीस और ये है सत्रह। देखिए फ्रेंड्स, इकतीस पच्चीस बत्तीस सत्रह में दो के स्थानीय मान में कितने का अंतर है? दो के स्थानीय मान। तो इसमें देखिए दो कितनी बार है? दो बार है ना। तो पहले हम इसका निकालते हैं स्थानीय मान, इसका फर्स्ट वाले को, तो दो लिख दिए। इसके बाद कितने अंक है? एक दो तीन चार पाँच अंक है, तो पाँच जीरो, एक दो तीन चार पाँच। ये क्या है? स्थानीय मान। ठीक, अब फिर अभी दो का एक स्थानीय मान और निकलेगा। यहाँ पे देखिए दो है, तो इस दो को लिखेंगे अब यहाँ पे दो। इसके बाद कितने जीरो हैं? दो जीरो। ये भी क्या है? स्थानीय मान है। पूछ रहा है ना कि इकतीस पच्चीस बत्तीस सत्रह में दो के स्थानीय मान में कितने का अंतर है? दो के स्थानीय मान में। तो ये पहला स्थानीय मान ऊपर निकला दो का ये, और ये दूसरा स्थानीय मान निकला दो का ये। अब इन दोनों का क्या करना है? अंतर बताना है। तो इसको भी माइनस करिए, तो यहाँ माइनस करिएगा तो कितना आ जाएगा? अगर 200 घटाएंगे तो जीरो जीरो, और यहाँ से दो घटाएंगे तो कितना हो जाएगा? आठ, और यहाँ पे नाइन नाइन, और ये ये क्या हो गया इनका अंतर, और यही हो गया आपका आंसर। समझ गए कि नहीं? इस तरह के प्रश्न आप लोग कर लेंगे। एक क्वेश्चन और करा दे रहे हैं, अच्छे से समझ के कर लीजिएगा, ठीक है? नोट करिए। देखिए फ्रेंड, तीसरा क्वेश्चन, तिरासी पंद्रह बत्तीस में तीन के जातीय मान के जातीय मान में कितने का अंतर है? तीन के जातीय मान में, तो तीन के जातीय मान देखिए इसमें दो हैं। पहला ये थ्री, क्या हो गया इसका?
जातीय मान। और दूसरा का थ्री यहाँ पे है तो इसका क्या हो जाएगा, दूसरा थ्री का, ये भी इसका क्या हो गया, जातीय मान। मैंने आपको बताया था ना कि जातीय मान उसका वास्तविक मान ही होता है, उसे ही हम जातीय मान कहते हैं। ये नहीं कि इसमें शून्य मत बढ़ाने लगिए, शून्य जो बढ़ाना है वो स्थानीय मान में बढ़ाना है। तो तीन का ये पहला जातीय मान हो गया और तीन दो बार इसमें दिया है तो दो जातीय मान हो गए, और इन दोनों का क्या पूछा है, अंतर। तो इन दोनों को जब आपस में घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, जीरो का अंतर। यही हो जाएगा आपका आंसर। समझ गए? नोट कर लीजिए। आशा है कि आप लोग इसको अच्छे से समझे होंगे, ठीक है ना, समझ रहे हैं ना। चलिए आप कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं number system के चैप्टर्स में, उस पर भी क्वेश्चंस बहुत सारे आते हैं, उस चीज़ को भी नोट कर लीजिए, ठीक है। इसको नोट करने के बाद उसको करिए। चलिए देखिए फ्रेंड्स, महत्वपूर्ण बिंदु में हमारा पहला बिंदु क्या है, किसी संख्या n के लिए, किसी संख्या n के लिए n के पावर p माइनस n हमेशा किससे विभाजित होगा, p से। चलिए देखिए इसका एक एग्जाम्पल, जैसे मान लीजिए दो के पावर पाँच माइनस दो किससे विभाज्य होगा, तो दो के पावर कितना हो जाएगा आपका, दो के पावर पाँच आपका हो जाएगा बत्तीस, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस, और इसमें से माइनस दो करिएगा तो ये कितना हो जाएगा तीस, और तीस किससे विभाजित होगा, पाँच से होगा ना। तो वही चीज यहाँ पे है कि n के पावर p माइनस एन हमेशा किससे विभाजित होगा, p से। तो इसको बस इस तरह का क्वेश्चन जैसे मिले डायरेक्ट आपको आंसर करना है, किससे विभाजित होगा, तो ये क्या है, पाँच से। यही हो गया आपका आंसर। समझ गए ना इसका कॉन्सेप्ट। चलिए नोट करिए। चलिए फ्रेंड ये देखिए अगला कॉन्सेप्ट दूसरा, जब किसी विषम संख्या के वर्ग को आठ से विभाजित किया जाए तो शेषफल हमेशा क्या होगा, एक प्राप्त होगा। समझ गए? जब किसी विषम संख्या के वर्ग को, तो जैसे मान लीजिए एक साथ क्या है, ये विषम संख्या ही है और इसका वर्ग हम कर रहे हैं तो कितना हो जाएगा, सात सात उनचास, और इसमें अगर हम आठ से भाग देंगे तो हमेशा हमें क्या मिलेगा, रिमाइंडर एक। आठ छक कितना होता है, अड़तालीस, इससे भाग करेगा तो अड़तालीस से बचेगा क्या, एक। वही कह रहा है, वही यहाँ पे कह रहा है कि जब किसी विषम संख्या के वर्ग को आठ से विभाजित किया जाएगा तो हमेशा शेषफल हमें क्या मिलेगा, एक शेषफल। घबराइए मत, ये टॉपिक अभी हम रिमाइंडर थ्योरम में अच्छे से कवर करेंगे, फिलहाल अभी इसको बता रहे हैं, ये एक कॉन्सेप्ट की तरह इसको नोट करते चलिए। सब डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोग देखेंगे, इस तरह के क्वेश्चन आएंगे, डायरेक्ट आंसर कर लेंगे। चलिए नोट करिए इसको। देखिए अगला कॉन्सेप्ट, कोई प्राकृतिक संख्या n के लिए n के पावर फाइव का इकाई का अंक वही होगा जो n का इकाई अंक होगा। मतलब समझ रहे हैं, n का पावर यहाँ पे कितना है, एन का पावर यहाँ पे फाइव है ना, तो वही कह रहा है कोई प्राकृत संख्या है, थ्री क्या है हमारा प्राकृत संख्या है, तो कोई प्राकृत संख्या एन के लिए एन के पावर फाइव का इकाई का अंक वही होगा जो एन का इकाई अंक होगा। तो इसका इकाई अंक क्या है, ये थ्री है, तो यही इसका इकाई अंक हो जाएगा। अब चलिए इसको चेक कर लेते हैं, थ्री का पावर फाइव करिएगा तो आप कितना आ जाएगा, तीन सौ तिरालीस। तो आ गया ना यहाँ पे थ्री क्या है, इकाई का अंक है, समझ गया ना। तो वही चीज यहाँ पे कहा गया कि कोई प्राकृतिक संख्या एन के लिए एन के पावर फाइव का इकाई का अंक वही होगा जो उसका एन का इकाई अंक होगा। तो इसका इकाई अंक क्या है, एन का यही है, और इसका पावर क्या है, फाइव है ना, पावर फाइव है, तो ये क्या हो जाएगा, ये इसका इकाई का अंक हो जाएगा। और नहीं तो आप थ्री के पावर फाइव करिए तो थ्री के पावर फाइव करिए तो तीन सौ तिरालीस, फिर भी वहीं पे देखिए यहाँ भी वही आ रहा है, इकाई का अंक थ्री ही आ रहा है। तो ये डायरेक्ट कॉन्सेप्ट है, इस तरह क्वेश्चन को देखते ही आप आंसर ऐसे कर लेंगे, समझ गए, नोट करिए। चलिए फ्रेंड ध्यान दीजिए, चौथा, यदि ए के पावर एन, यदि ए के पावर एन बटा में ए माइनस वन हो तो शेषफल हमेशा क्या होगा, एक होगा। जब एन या तो ये जो हमारा एन है या तो ये सम संख्या हो या विषम संख्या हो, समझ गए ना, तो हमारा रिमाइंडर क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। यदि ए के पावर एन बटा में ए माइनस वन हो तो शेषफल हमेशा एक होगा, जब एन जो हमारा ये एन ऊपर दिया है एन, ये हमारा या तो सम हो या तो विषम हो तब। पांचवा देखिए, यदि ए के पावर एन बटा में ए प्लस वन हो तो शेषफल हमेशा एक होगा, जहां एन क्या होगा, ये ऊपर वाला सम संख्या हो, वही कह रहा है यहाँ पे। यहाँ पे तो क्या था, विषम या सम होना, लेकिन यहाँ पे सम होना चाहिए, जो ए है, ए के पावर एन बटा में ए प्लस वन हो तो शेषफल हमेशा एक होगा। कब होगा, जहां एन जो है हमारा ये सम संख्या होगा तो हमारा रिमाइंडर क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। नीचे देखिए छठवां, यदि ए के पावर एन बटा में ए प्लस वन हो तो शेषफल हमेशा ए होगा, शेषफल हमेशा ये ए हो जाएगा। कब हो जाएगा, जहां एन हमारा क्या हो, अगर ये हमारा एन विषम है तो हमारा क्या हो जाएगा, इसमें रिमाइंडर ए हो जाएगा, ये हमारा रिमाइंडर बच जाएगा, यही हमारा आंसर में आ जाएगा ए। तो इस कॉन्सेप्ट को आप लोग समझ गए। इसके क्वेश्चंस जो है वो अच्छे अच्छे होंगे, अभी आगे हम कराएंगे, अभी क्वेश्चंस की बारी सब आ रही है। इन तीनों चीज़ों को मैंने आपको लिखवा दिया, ठीक है ना। इसको नोट कर लीजिएगा, नोट डाउन करने के बाद कुछ भाज्यता के नियम रह गया उसको हम लोग देख लेते हैं। चलिए इसको नोट करिए।
चलिए फ्रेंड देखिए भाज्यता का सूत्र ये देख लीजिए, ये इसका मेन सूत्र होता है, ऊपर वाला जो है फॉर्मूला, ये इसका मेन होता है, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल। और ये सारे जितने भी ये निकले हैं ये सब इसी से निकले हैं। अगर भाजक आपको निकालना होगा तो भाजक बराबर हो जाएगा भाज्य माइनस शेषफल बटा में भागफल। अगर भागफल आपको फाइंड करना होगा तो भाज्य माइनस शेषफल बटा में भाजक, और शेषफल अगर आपको फाइंड करना होगा तो भाज्य माइनस भाजक गुणे भागफल होगा। समझ रहे हैं ना, ये इसका मेन फार्मूला है और ये सब जितने फार्मूले हैं ये सब इसी से निकले हैं। अगर डायरेक्ट आपको शेषफल निकालना हो तो इसका उपयोग करिएगा, भागफल निकालना होगा तो इसका प्रयोग करिएगा, भाजक निकालना होगा तो इसका प्रयोग करिएगा। चलिए एक क्वेश्चन देख लेते हैं इसके ऊपर। देखिए फ्रेंड फर्स्ट क्वेश्चन इसका, भाग की एक क्रिया में भागफल 403, भाजक 100 तथा शेषफल अंठावन हो तो भाज्य हमारा कितना होगा। तो वही फॉर्मूला याद करिए, भाज्य बराबर क्या था, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल प्लस क्या था, शेषफल, यही था ना, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल, ये आपका मेन फॉर्मूला है। और हमें क्या फाइंड करना है, ये भाज्य फाइंड करना है। तो चलिए इसके इक्वल टू हम रख देते हैं, कितना हो जाएगा, भाजक कितना है हमारा 100, भागफल कितना दिया है 403 और शेषफल कितना है अंठावन, इसका गुणा किया तो कितना हो गया 40300, और इसमें क्या कर देंगे प्लस 58, तो कितना हो जाएगा हमारा 40358। ये क्या निकल के आ गया हमारा, ये हमारा भाज्य निकल के आ गया, यही हो गया आपका आंसर। समझ में आया ना, बस डायरेक्ट इसको फॉर्मूले पर रखिएगा, ऑटोमेटिक आंसर आपको निकल के आ जाएगा। उम्मीद है कि वीडियो अच्छा लगा होगा, और वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए बाय।